हेलो दोस्तों, मैं देवेंद्र शर्मा वेलकम करता हूं अपने हर एक भाई हर एक बहन का आपके अपने A1 Educational Hub study platform पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको मैथ के six most important question solve करवाने वाला हूं बिना फार्मूले के, जो आपके सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा अच्छे से। बढ़ते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन की तरफ, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। तो क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। एक रकम साधारण ब्याज से दो वर्षों में 2240 और पांच वर्षों में 2600 हो जाती है, तो आपको रकम बताना है, यानी क्या बताना है, पी बताना है। ये आपको क्या दिया गया, मूलधन प्लस आपका इंटरेस्ट यानी ब्याज दिया गया है। मूलधन और ब्याज का योग दो वर्ष में कितना हो जाता है, 2240 और पांच वर्ष में 2600 हो जाता है। तो आपको फार्मूला यूज नहीं करना है, दो से चार सेकंड में आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। कैसे करेंगे, दो वर्ष में 2240 हो जाती है, लिख लेंगे। दो वर्ष में दोस्तों कितना, 2240 हो जाती है, और पांच वर्ष में कितनी हो जाती है, 2600 हो जाती है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, कितनी राशि बढ़ रही है ये निकालेंगे। तो आपका इनका अंतर कर लेंगे, पांच और दो का अंतर करेंगे, डिफरेंस करेंगे तो आपका तीन आएगा। इधर राशियों का भी डिफरेंस कर लेते हैं, जो आपका राशियां बन नहीं है, इनका डिफरेंस 360 आ जाएगा। 2600 से आप 2240 घटाएंगे, 360 आएगा। ये आपका तीन वर्ष में राशि कितनी बढ़ी, 360 रुपए बढ़ी। कितनी, 360 रुपए बढ़ी। तो अब आपको क्या करना है, एक वर्ष में राशि कितनी बढ़ रही है, एक वर्ष में तीन से डिवाइड कर देंगे, तीन दूनी छह, आपका तीन इक्कम तीन, तीन दूनी छह और जीरो, एक सौ बीस रुपए एक वर्ष में बढ़ रही है। और राशि दो वर्ष में 2240 हुई है ना, तो दो वर्ष में 2240 हुई, तो दो वर्ष में कितनी बढ़ी है, तो आपका 120 दूना 240, यानी आपको अब 240 जो ये निकला है आपका, वो 2240 से घटा देंगे, आपका 2000 आ जाएगा। अब मैं आपको समझाऊंगा, आ, आपकी राशि क्या रही होगी, मूलधन आपका 2000 रहा होगा, तभी तो दो वर्ष में 240 बढ़ाना, 240 आपने जो निकाला एक वर्ष में 120 बढ़ा, दो वर्ष में 240 और 240 इसमें इंक्लूड हो गया, तो आपकी राशि दो वर्ष में कितनी बनी है, 2240। तो मूलधन कितना रहा होगा दोस्तों, 240 2240 से माइनस करेंगे, आपका 2000 रहा होगा। क्लियर है, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ेंगे दोस्तों सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन आपका, आपके सामने तीन लीटर चीनी के घोल में 40% चीनी है। इस घोल में एक लीटर पानी मिलाए जाने पर नए घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी, आपको फाइंड करना है। तो आपको फार्मूला यूज नहीं करना है, सीधे आपको क्या करना है, दो सेकंड में क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। तीन लीटर में तीन लीटर चीनी के घोल में चीनी कितनी है, 40% है, और इधर रखेंगे एक लीटर अगर घोल में पानी मिला देंगे तो आपका नया घोल कितना हो जाएगा, चार लीटर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से आपको चार लीटर में कितनी चीनी होगी, कितने प्रतिशत, तो हमें पता नहीं, तो इसे एक्स प्रतिशत मान लेते हैं। यहाँ से अब कैलकुलेशन कर लेते हैं, परसेंट परसेंट कैंसिल हो जाएगा आपका, ये फोर इधर डिवाइड कर देगा, यहाँ से हट के फोर डिवाइड करेगा, फोर से फोर टेन जा फोर्टी, और अब क्या करेंगे, थ्री और टेन की मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी थ्री टेन जा आपका थर्टी, आपका तीन दशमलव तीस आ गया, यानी एक्स बराबर तीस प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगर क्वेश्चन आपको शानदार दमदार लग रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए चालीस प्रतिशत अंक जरूरी थे, उसने एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए और बाईस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, यानी फेल हो गया, तब पूर्णांक कितने का रहा होगा? तो इसे निकालेंगे, कोई फार्मूला नहीं, कोई आपका बहुत ज्यादा लेंथी क्वेश्चन नहीं बनाएंगे। क्या करना है आपको, पास एक तरफ लिख लीजिए और एक तरफ फिर से पास लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, चालीस प्रतिशत अंक होते तो बच्चा पास हो जाता, लेकिन वो लाया कितने, एक सौ अठहत्तर ला पाया और बाईस अंकों से फेल हो गया। अब सोचिए एक सौ अठहत्तर लाया, बाईस और होते तो पास हो जाता, उत्तीर्ण हो जाता। तो यहाँ पे पास करने के लिए आपको बाईस जोड़ दीजिए इसमें। अब आपका एक सौ अठहत्तर में बाईस जोड़ेंगे दो सौ हो जाएगा, इधर चालीस प्रतिशत हो जाएगा। चालीस प्रतिशत की वैल्यू आपको देखिए, पूर्णांक चाहे दस का हो या बीस का हो, लेकिन कैलकुलेट किसमें करेंगे, हंड्रेड परसेंट में करते हैं हमेशा। तो आपको चालीस प्रतिशत की वैल्यू दो सौ दी गई है, एक प्रतिशत की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, एक प्रतिशत की वैल्यू दो सौ बटा चालीस, यानी आपका जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार पंचे बीस। एक प्रतिशत की वैल्यू दोस्तों कितनी दी गई है आपको, पांच दी गई है, तो सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहां पांच की सौ से गुणा कर देंगे, यानी पांच सौ आपका पूर्णांक हो जाएगा। पूर्णांक कितने का था, पांच सौ का था। क्लियर है, बहुत अच्छे से उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है, चीनी और पानी के बारह लीटर घोल में चार प्रतिशत चीनी है, घोल को गर्म किया गया और गर्म करके वाष्प द्वारा दो लीटर पानी उड़ा दिया गया, उड़ा दिया गया, शेष घोल जो बचा उसमें कितने प्रतिशत चीनी है। तो आपको यह भी क्वेश्चन दो सेकंड में सॉल्व करना है। तो दोस्तों बारह लीटर घोल में चार प्रतिशत चीनी है, तो बारह लीटर इधर लिख लीजिए और चार प्रतिशत क्या है, चीनी है। घोल को गर्म करके वाष्प द्वारा दो लीटर पानी उड़ा दिया गया, तो घोल कितना बचा आपका, पहले तो बारह लीटर था, अब कितना बचा, दो लीटर पानी उड़ाया गया तो आपका दस लीटर बचा। ठीक है, और इसमें चीनी का प्रतिशत एक्स प्रतिशत हम लोग मान लेते हैं। अब आपको क्या करना है, प्रतिशत और प्रतिशत कैंसिल कर देना है। दो दूनी चार, दो पंचे दस, आपका बारह दूनी चौबीस, और चौबीस को पांच से डिवाइड कीजिएगा तो कितना होगा, पांच चौक बीस हो जाएगा, और फिर आपका पांच अट्ठे चालीस यानी फोर पॉइंट एट परसेंट आपका option D is the right option. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन लेंगे। बहुत अच्छे से ये ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके लिए एग्जाम में बहुत बेनिफिशियल साबित होंगे। अगला क्वेश्चन, यदि किसी संख्या को 133 से विभाजित किया जाता है तो शेष 21 बचता है। यदि उस संख्या को 19 से विभाजित किया जाए तो शेषफल यानी रिमाइंडर क्या बचेगा। अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक सेकंड का भी टाइम नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, पक्का है। 133 से विभाजित किया गया, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। मतलब क्या है, दूसरी और तीसरी संख्या से, ठीक है, दूसरी और तीसरी संख्या से। तो आपको दूसरी संख्या जो दी गई है 21, उसे काहे से भाग करना है, 19 से कीजिए। यही तरीका होता है आपका। 19 से करेंगे, 19 इक्कम 19, और आपका रिमाइंडर कितना बचा, 2 बचा। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। ठीक है, एक सेकंड में आप सॉल्व कर लेंगे इस क्वेश्चन को। तो बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे और आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से सॉल्व कीजिएगा। किसी दो अंकों की संख्या एवं संख्या के अंकों को परस्पर बदलने से प्राप्त संख्या का योग 110 है, तो तब ज्ञात करो संख्या और जबकि संख्या के अंकों का अंतर क्या है, 4 है। तो आपको क्या करना, ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। यहाँ देखिएगा 3 और 8 ले लें और ये संख्या हमने ले ली। अब इसके अंक परस्पर बदल दे यानी 8 और 3, तब देखते क्या 110 हो जाएगा। यहाँ से देखिए 8 3 11, ये नहीं होगा क्योंकि यूनिट डिजिट उसका 0 है, 110 का आपका यूनिट डिजिट 0, इसमें आ रहा है 1, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अगला ऑप्शन ले लेते हैं 48, 48 लेंगे तो 48 लिखिए, फिर 84 यानी अंक पलट दीजिए, इनको जोड़िए 8 4 12, ये भी नहीं हो सकता। फिर आपको सी ऑप्शन लेना है, बारी बारी से ऑप्शन से लगाना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। 4 8 कर लीजिए, ये भी 8 4 12 हो जाएगा, ये भी नहीं हो सकता। तो आपको 7 और 3 लेना है, 7 3, आप चाहें तो ऐसे ही आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। 7 3 और 3 7 लिख लीजिए, सात तीन दस का जीरो हासिल एक, सात तीन दस एक ग्यारह। अब देखिएगा योग क्या आ रहा है, 110 आ रहा है। यहाँ पे भी तो यही कह रहा है कि दो अंकों की संख्या और अंकों के स्थान बदलने पर संख्या का योग जो हो रहा है वो 110 और इनके अंकों का अंतर क्या है, 4 है। तो इसमें देखिए 7 से 3 घटाइए 4 आ जाएगा। दोनों कंडीशन आपकी फॉलो हो रही, ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।